तो दोस्तों मीव करती हूं आप सभी अच्छे होंगे और आप सभी की दीनेटी प्रेपेशन बहुत अच्छे से चल लए होगी दोस्तों यहाँ पे जून साइकल का जो एक्जाम हुआ था पेपर लिख होने की वज़े से आपका एक्जाम फिर से हो रहा है साथ ही साथ अब यहाँ पे दिसंबर साइकल में जो लिख एक्जाम दे रहे हैं वो भी कही न कहीं तेंज हो गया है कि उन्हें भी अपनी प्रेपेशन करनी है इन्हीं चार महीले में तो आप दोनों ही साइकल के एक्सपिरेंट्स के लिए में उताना चाहूंगी कि यह जो सेशन से आप सभी के लिए इंपोर्टेंट है कि अब यहां पर यह जो सेशन में भी कंट्यूली कर रही हूं यह मैं एक्जाम के भी पॉइंट आफ वी से कंट्यूली कर रहे हूं साथ ही साथ जो डिसमब्र साइकल के लिए उनके लिए भी इंपोर्टेंट है क्योंकि इन सेशन से उन्हें यह समझ में आएगा कि कैसे क्या होता है यहां से इंपोर्टेंट टॉपिक है जहां से कुछे जाते हैं तो पिलाल अभी के लिए यह जो प्रॉइट कराए जा रहे हैं यह दिसंट में जो एडिन जून को एक्जाम आपका हुआ था उसी पैटरन को हम यहां पर फॉलो कर रहे हैं जिससे कि आप सभी ए इस्पिरेंट है उनका भी एक्जाम क्रैक हो जाए साथ ही साथ जिने जुलाइज दिसंबर का एक्जाम देना है उनकी भी एक्षी प्रपेशन ठोटी चले तो आई होप कि यह और यह वीडियो दोनों ही वोक्न होगा जो दोस्तों स्टाट करते हैं शेशन लेकिन उसके पहले आपसे भी सबताना चाहूंगी कि यहां पे डेली फोर पीएम पे हम सेशन लेते हैं जो कि फ्रेली एवलेबल होता है साथ ही साथ हमारा textbook का app है इस पे भी हम daily basis पे sessions लेते हैं तो ये दोनों ही free sessions है जिसका access आप सभी को provide कराया जाता है लेकिन साथ ही साथ ये भी बोलूगी दोस्तों कि अगर आप December cycle के लिए preparation कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि एक attempt पे आप अपना exam भी crack कर ले जाओ तो कोई अस आपको follow करनी होती है ठीक है तो आप सभी experience के लिए advice सही रहेगी कि आप सभी लोगों के लिए online courses दो है available है classes भी स्टार्ट हो चुकी है जो daily basis पे 2.30 pm पे चल रही है ठीक है तो courses आप purchase कर सकते हैं बाकी सारी details जो है वो मैं आपको session के end में discuss कर दोगे साथ ही साथ अगर अगर अगरी तक आप हमारी telegram group से जूरे नहीं है तो फटा फट से जूर जाएए इससे क्या benefit होगा कि जो भी updated details होंगी वो सारी आपको इसी group के थू share की जाएंगे साथ ही साथ जो PDF होते हैं वो PDF भी आपको इनी group के थू share किया जाता है ठीक है ठीक है साथ session start करूंगी तो दोस्तों यह जो मैं question का pattern मैंने बनाया हुआ है यह moderate to tough level का है जिसमें maximum question जो है वो tough level के ही बनाये गया है बैसा कि मैं हमेशा आप से कहती है आई हूँ कि आपको हमेशा worst condition के लिए ready रहना चाहिए ठीक है तो especially अगर आप management subject से एजाम देने वाले हैं तो आपके paper का level easy नही बात है तब तो no doubt आपका exam crack होई जाएगा लेकिन अगर तब भी आएगा तो भी आपकी preparation ऐसी दहेगी कि आप easily exam crack कर सकते हैं ठीक है तो start करते हैं पहला question पहला question है match the following type of derivatives with their corrected description तो अब यहाँ पे कुछ derivatives दिये गये हैं दोस्तों और नीचे यहाँ पे इनके related descriptions भी दिये गय हैं आपको क्या करना इसको match करना है future contract क्या है option contract क्या है forward contract क्या है या swaps क्या होते हैं तो दोस्तों आपका जो है UGC net management का syllabus उसमें एक सब topic है आपका derivatives का यहाँ से आपका एक question आता है हर बार इसमें कई type के contract हैं यह सारे ही options में दिये गये हैं इसमें से कोई नी कोई एक question आप सारे ही contract के बारे में कुछ detail दे दिये जाए तो यहाँ पर दोस्तों देख लेते हैं options यहाँ पर यह दिये गये हैं अब अगर हम contracts के बारे में बात करें दोस्तों तो यहाँ पर यह जो contracts होते हैं actual में यह दो party के बीच में होने वाले agreement हैं जो किसी भी product या किसी भी asset को लेकर के यह जाते हैं जैसे यहाँ पर एक contract हो रहा है तो कम से कम दो लोगा होना जरूरी है एक कोई होगा buyer तो दूसरा कोई होगा seller दोनों के बीच में deal क्या होगा कि seller buyer को को कोई सामान देगा बदले में buyer seller को क्या करेगा कुछ payment करेगा ठीक है नॉर्मली भी यही चीजे होती है तो यह जो derivative product होते हैं इंग में जो contract होता है तो condition यह होता है कि आज के date में दोनों party के बीच में एक deal हो जाती है कि हम यह product खरीदेंगे यह asset खरीदेंगे कितने के खरीदेंगे कितना volume उसका होगा लेकिन actual में उस asset के delivery होती है ट्रांसफर होता है वो किसे future date में होता है तो यह जो होता है future contract एक standardized contract है options contract क्या है यहाँ पे holders को यानि buyer को कुछ अधिकार दे जाते है forward contract जो होता है यह कुछ customized contract है और swap होता है तो पिलहाल detail में इसको भी हम इसका session जरूब बहुत जल्दी आपके लिए लेके आएंगे क्योंकि यह चारों ही content जो है आपके लिए important है चब में थोड़े थोड़े से differences है जिनके basis पे इन contract को identify किया जाता है अगर आपका concept clear नहीं है तो आप इन चारों में हमेसा confused ही रहते हो ठीक है पिला जैसा कि मैंने बोला बहुत जल्द मैं इसको लेके detail session लाने वाली हूँ जहाँ पर मैं इन चारों को detail में आपको समझाओंगे कि इनके बीच में differences क्या होता है या फिर यह क्या होते है तो यहाँ पे overall पहला option जो है यह correct हो जाएगा future contract क्या हो जाएगा एक standardized contract है ठीक है option contract क्या है option number D हो जाएगा जहाँ पर holder को कुछ अधिकार मिलता है forward contract क्या है forward contract क्या है क्या है marketing and innovation are the two basic functions of a business enterprises so who is known for this statement कह रहा है कि किसे भी business enterprises के जो दो main business consider function consider के जाते हैं वो होता है marketing और innovation यह statement किस ने दिया था तो कई की बार ऐसा दिया देखा गया है दोस्तों कि marketing का या फिर जो entrepreneurship है इसके कुछ definitions दिये गहें अलग-अलग के द्वारा सीधे सीधे उन्होंने जो definition दिया है वो question पूशन पूश ले जाता है और कह दिया जाता है कि बताओ यह statement किस ने दिया था तो जो कुछ main important definitions है वो आपको पता होने चलिए यहां पर correct answer हो जाएगा option number B that is Peter F. Drucker इन्होंने ही कहा था कि किसे भी business operation के लिए किवल दो basic function होता है एक होता है marketing और दूसरा होता है innovation क्यों क्योंकि कि किसी भी company का किसी भी business पर जो main name होता है वो क्या होता है customer banana next question next question is which of the following regression model is appropriate for predicting a categorical item किसी भी categorical outcome को predict करने के लिए कौन सा regression model appropriate होता है linear, logistic, polynomial या फिर exponential तो यहां पर अगर हम categorical outcome के बारे में बात करें तो जो best यहां पर हो जाएगा regression model वो होगा logistic regression model इसी को most appropriate model माना जाता है next question है income elasticity of demand for inferior goods is positive, negative, zero या पर greater than one अगर inferior goods के बारे में बात करें तो इनके लिए income elasticity of demand क्या होती है तो goods के कई सारे types होते हैं जो economics में पूछे जाते हैं और आते भी है जैसे आपका given good क्या है superior good क्या है, inferior good क्या है, complementary good क्या है, substitute क्या है, यह सब पीजिए आके कई बारिज़ा में पूछे जाती है तो यहाँ पर अगर inferior goods के context में बात करें तो income elasticity of demand क्या हो जाएगी हमाइशा negative होगी income elasticity होता क्या है, it describes how responsive a given goods demand is to changes in the actual income of the customer who purchased it ठीक है, एक customer की income में कोई भी changes अगर आते हैं तो उसकी demand में क्या परिवर्टन होंगे, क्या changes होंगे इसको describe करता है क्या income elasticity of demand, तो overall इसका formula क्या बन गया, percentage change in demand quantity upon percentage change in income of customer next question है, capital budgeting पर बेस्ट कह रहे है, if the capital budgeting decision generates constant cash flow each year दिन payback period is, कहा है कि अगर capital budgeting decision से हर साल एक constant return generate हो रहा है, तो payback period क्या होगा, यानि payback period को कैसे calculate करेंगे payback period actual में दोस्तों होता क्या है, ये वो time period होता है, जहां पे कोई भी business firm ये चेक करती है, कि उन्होंने जो भी investment किया है, या जो भी investment करेंगे actual में ये future investment के लिए planning होता है, तो business firm ये देखती है, कि आप कोई भी investment अगर करते हो, तो ये amount कितने time में recover हो जाएगा, तो इसके लिए दो factors consider करते हैं, एक ये कि कितना investment हमने किया है, और दूसरा ये देखते हैं कि हर साल हमें कितना cash flow, यानि कि return generate हो रहा है, तो formula क्या हो जाएगा, initial investment upon annual cash flow, option number two, जो है यहां पे हो जाएगा, जो कि सीधा सीधा company को बता देगा कि आपने जितना investment किया है, उसको recover करने में कितना time लगेगा, next accounting principle का question है, अब यहां पे चार प्रिंसिपल्स दिये गए हैं, तंजर वेटिज्म प्रिंसिपल, गोइंग कंसर्ण कॉंसेप्ट, मैचिंग कॉंसेप्ट, और रिवन्यू रिकापिनिशन कॉंसेप्ट, तो accounting principle से questions आते हैं आपके, अब यहां पे हमें मैच करना है, प्रिंसिपल्स को उनके description के साथ, तो चलिए, देख लोटे हैं, पहले शोट में आपको बता दैती हैं, इन प्रिंसिपल्स का मतलब क्या होता है, Concervate जो principle हमेशा anticipate करता है losses के against यानि ये principle हर business firm को protect करता है future में होने वाले losses को लेकर गे Going concern concept एक assumption है जो कि ये मानता है कि कोई भी business firm जो होगा इसकी एक infinity life होगी, in-depth life होगी, पर future life होगी ये कभी भी खत्म नहीं होगा Matching principle ये कहता है कि किसी भी accounting period में आपने जितने भी खर्चे किये हैं उन्हें खर्चों पे आपने कितना revenue निकाला आपको ये compare करना है जिससे आप overall ये देशको कि आपका business grow कर रहाया नहीं कर रहाया profit में हो या नहीं हो Revenue recognition principle क्या कहता है कि हमें कोई भी transaction तभी record करना चाहिए जब हमने revenue को recognize कर लिया हो यानि जब transaction हो जाए तभी हमें वो transaction note करना चाहिए तो correct option यहाँ पे क्या हो जाएगा option number B जब हो next is which kind of consumer behavior is spotted when there is significant differences between brand and also there is high involvement केरे किस टाइप का consumer behavior हमें देखने को मिलता है जब ब्रांड में differences होते हैं और यहाँ पे customer का ये consumers का high involvement भी होता है क्या ये complex buying behavior है variety seeking buying behavior है disonance reducing buying behavior है या फिर habitual buying behavior है तो यहाँ पे अगर ब्रांड में significant difference देखने को मिलेंगे तो ये हमारा option number one हो जाएगा that is a complex buying behavior ये कब होता है जब customer का या consumer का involvement बहुत ज़्यादा होता है पर changes को ले करके और ब्रांड के बीच में differences भी बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं नेक्सट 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 कोश्चन इस which of the following are the example of the personal barrier unit number one का question है communication पे-based communication के कई सारे barrier होते है और barrier से एक question हर बार दोस्तों आता है ये guaranteed है तो कौन-कौन से personal barrier का part बनेंगे value and believe, emotion, perception, personality, stats तो कुछ demographical barrier होते हैं कुछ psychological barrier होते हैं कुछ semantic barrier होते हैं कुछ personal barriers आपके होते हैं कुछ organizational barriers होते हैं तो अब यहाँ पे personal barrier के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों तो यहाँ पे यह सारे ही statement बिलकुल ही correct है यह सारे जो आपके points दे गए हैं value and belief, emotion, perception, personality, style यह सारी ही personal barrier के part बनेंगे इसलिए option number D जो है यहाँ पे हो जाएगा ज्यादा तर जब exam में question पूछता है दोस्तों तो यहाँ पे जैसे यहाँ पर मैं ने 4 options दिए गया है 4 terms दे गया है उसमेंसे एक वो गलत यहाँ पे possibility है कि दो गलत देते, यह भी possibility है 3 गलत देते केवल 1 जही है यह भी possibility है कि 4 पे 4 गलत देते तो barriers के जो भी parts होंगे जो भी examples होंगे यह अपको अच्छे से पता होने चाहिए नेक्स्ट कोस्टन जो है यह अगें डेरिवेटिव पर बेस्ट है कह रहे हैं OTC डेरिवेटिव आर ट्रेड़ेटिव डेरेक्टली बिट्विन टू पार्टी विदाउट गोइं थू एन एक्षेंज क्या है स्टेट्मेंट सही है OTC डेरिवेटिव कॉंट्रेक्ट्स आर हाइली स्टेंडरडाइज एंद दस इजली ट्रांसफरेबल बिट्विन पार्टी कस्टमाइजेशन ऑफ OTC डेरिवेटिव अलाव पॉर स्पेस्पिक रिस्क मैनेजमेंट टेलर टू नीडव पार्टी एंद लास्ट रहे हैं कि यहां पर इसे इजली ट्रांसफर किया जा सकता है पार्टी के बीच में तीसरा कह रहे हैं इसमें कस्टमाइजेशन का ऑप्शन भी है यानि जैसे पार्टी की नीड होगी उस बेसे स्पेस को हम क्या कर सकते हैं कस्टमाइज कर सकते हैं इस कॉंट्र को और लास्ट कह रह दूस्का statement यहाँ पर false है, कि यह highly standardized होता है, actual में highly standardized होता है, या तो contract standardized होगा, या तो customized होगा, दोनों एक साथ नहीं हो सकता, तो दूस्का statement यहाँ पर हो जाएगा, wrong. तिसला statement सही था कि भाई, यहाँ पर customization का option है, पार्टी के need के basis पेस में customization हो सकता है, changes हो सकते हैं, और last statement ही बिल्कुल सही था कि यह higher counterparty risk carry करता है, तो इस तरीके से यहाँ पर क्या हो जाएगा, option number 2 wrong है, उसके अलावा option 1, 3 and 4 correct है. Next question है, इसमें से कौन सा प्रमोशनल टूल प्राइमरली यूज किया जाता है इमेडियेट सेल जनरेट करने की लिए एड़टाइजिंग, पुब्लिक रिनेशन, सेल्स प्रमोशन या फिर डाइरेक्ट मार्केटिंग तो शॉर्टर्म इंसेंटिव के थूँ अगर इमेडियेट सेल्स जनरेट करने की बात की जाए तो यहाँ पर बेस्ट प्रमोशनल टूल जो होगा दोस्तों वह जाएगा ऑप्शन नमबर सी दाट इस सेल्स प्रमोशन इसका में मोटिव ही होता है इमेडियेट सेल्स जनरेट करना ठीक है कुछ शॉर्टर्म इंसेटिव के थूँ जैसे आपको प्रोड़क्ट के साथ डिस्काउंट दे दिया जाएगा कूपन्स दे दिये जाएंगे कुछ कॉंटेक्स्ट या सेंपल्स के थूँ आपको अपना प्रोड़क्ट बेशे जाने की बात की जाएगे तो जन्द कमपनियों की एक मार्केटिंग स्ट्रेजी होती है अपने प्रोड़क्ट को सेल करने के लिए चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट कोश्चिन नेक्स्ट कोश्चिन है विच उप फॉलॉइंग आर्ट टॉप स्ट्रेजी इस तो इंप्लेमेंट वेन मैनेजिंग पोटेंशिल लेबर सॉर्टेज के रहे हैं किसी भी बिजनेस फॉर्म के द्वारा किसी भी और्गनाइजेशन के द्वारा वह कॉन्सी स्ट्रेजी किसी भी कंपनी में अगर इंप्लाई का सॉर्टेज है तो उस समय बेस्ट स्ट्रेजी वो कंपनी क्या यूज करेगी क्या वो अपने इंप्लाई को एक safe and healthy environment प्रोवाइड कर आएगी क्या वो अपने इंप्लाई को training देगी या किसी दूसरे एजनसी के साथ partnership कर लेगी ठीक है या फिर कोई इंप्लाई रिफ्रिल प्रोग्राम मेंटेन करेगी या फिर टैंप्ररी बिसिस पे contact रूप से क्या क करेगी इंप्लाई को hire कर लेगी ऐसे questions जब आते हैं तो आप खुद सोचों कि आपकी कोई एक company है और आपके पास staff का start is हो गया है तो आप कैसे चीजों को maintain करोगे या manage करोगे ठीक है तो जब आप four relate करके answers देते हो तो chances होते हैं आपकी option उससमें correct हो जाएंगे चलिए देख लेते हैं correct answer क्या होगा यहां पर दोस्तों यहां पर option number C जो है correct है जब यहां पर manage करना होता है potential labor shortage तो इस case में यहां पर उन्हें safe and healthy moment वाइक करा जाता है किसी agency के साथ हम partnership भी कर सकते है referral program भी manage कर सकते हैं ठीक है turn over reduce करने के लिए attempt कर सकते हैं अच्छे incentive provide करा सकते हैं उन temporary employee को hire कर सकते हैं यह outsourcing भी करते हैं लेकिन employee training जो है यह कभी जो है यह इसका part नहीं है इसलिए यहां पर option number C हो जाएगा यानि B को छोड़ करके बाती साही option यहां पर correct है कि दोस्तों जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि जो स्टुडेंट्स जो है वो December cycle के लिए preparation कर रहे हैं दोस्तों July month already start हो चुका है आपके पास चार महीने का ही time है ठीक है पूरा MBA जो आपने दो साल में complete किया वही आपको वही सेम सलिवस चार महीने में complete करना है ठीक है तो यहां पर 10 units का मतलब यहां पर आपके 10 अलग-अलग subjects हैं और एक unit में कुछ 2-3 subjects को भी उन्हें combine कर दें जैसे अगर unit number one देखो उसमें आपका business management भी है business economics भी है, corporate governance भी है आपको सारे जीजें यहां पर पढ़नी है ठीक है तो चार महीने में आपको पूरा ही syllabus detail में पढ़ना है क्योंकि यहां पर easy question नहीं आते हैं गुमा पिरा के indirect question, application based question आता है तो ऐसे में question आप तभी attend कर सकते हो जब आपका command concept पर अच्छा हो तो इसके लिए हम यहां पर आपके लिए लेकर करके आए है foundation best 2.0 जहां पर आपको courses लेने हैं किसी भी subject से आप exam दे रहो आपको पता है UGC में दो paper होते है paper 1 and 2, paper 1 सबके लिए सेम है paper 2 आप अपने education qualification के basis पे आउठ करते हैं ठीक है तो यहां पर कोई भी subject से आप लेना है यहां पर आपको बहुत सारे benefit मिलने वाल है यानि एक हम यह कह सकते हैं कि आपके लिए हम एक one stop solution प्रोइड कराते हैं अगर आप UGC net के लिए preparation कर रहे हैं तो यहां पर paper 1 के लिए भी आपको guidance मिलने वाला है paper 2 के लिए भी मिलने वाला है पूरे content को आपको बहुत ही simple way में आपको हम क्या करे करेंगे आपके साथ आपको share करेंगे आपको समझाएंगे कुछ भी रखने की जरूरत नहीं है हर इती जो को आपको डिटेल में समझना है जो भी classes होंगी उसका PDF आपको प्रोइड कराया जाएगा जिससे कि आप यह फासे की notes हो unlimited mock test यहां पर कराया जाते हैं जो बिल्कुल और जैसा कि मैंने starting में बोला था कि अगर आपने सही strategies फालो किया जो भी आपको हम guide कर रहे हैं जैसी guideline बता रहे हैं सेम अगर आपने वह फालो किया तो no doubt आप एक attempt में jump रह कर सकते हो हम बिल्कुल आपके साथ है पूरी textbook की team आपके साथ है बट दोस्तों आपको ही महनत करनी है जैसा कि मैंने बोला कि हम आपको पका पकाया खाना दे सकते हैं बट खाना आपको है ठीक है तो overall courses start हो चुके है तो आप सभी लोग फटाफट से courses ले लिजे जिससे कि आपको कोई delay ना हो अच्छे तरीके से बिना कोई pressure लिए अपना preparation आप continue कीजिए कोई भी doubt है तो आप हम डेली आते हैं live session करते हैं आप अपनी queries को raise कर सकते हैं एडमिशा लेने के लिए आपको contact करना है इस नंबर को ठीक है बाकि जिन्हें re-net देना है उनके लिए भी एक बहुत अच्छा option है एक बहुत अच्छा प्रोग्राइम हमारे पास है और वो option यह है दोस्तों कि अगर आप जिन्हें re-net का exam देना है वो अगर अभी के लिए यह cashback program में participate करते हैं यह courses लेते हैं यह courses का मतलब December 20 जो foundation batch के बारे में अभी मैंने discuss किया अगर यह batches re-net exam देने वाले experience लेते हैं और अगर re-net का exam वो crack कर जाती है तो आपके पास option होता है अगर आपका high merit में विया आप जियारफ भी qualify कर सकते हो और net भी qualify कर सकते हो इनकेस आपने courses लिया अच्छे से त्यारी किया ज्यारफ qualify कर दिया तो 100% fee आपके refund हो जाएगा वहीं अगर ज्यारफ quality नहीं हो पाया net qualify हो गया तो भी 80% refund आपका हो जाएगा इस courses को लाने का main motive यहीं है कि आप सभी experience जिन्हे दीनिट का exam देना है अभी दो महीने का time आपके पास है दो महीना भी sufficient होता है अगर आपका command नहीं है concept पे तो अभी भी time में इस से मैं को अच्छे से आफ उटिलाइज कर ले दें बाकि अगर आपका जो इनका paper अच्छा गया था आप confident होंगे ही कि थोड़ा बहु आपको मिलेगा जो booster course हमारा था उसका भी access आपको मिलेगा साथ इसाथ December cycle के लिए जो new batches मेरे हैं उसका भी access आपको मिलेगा तो एक तर उसे मैं भी advice आपको दे सकती हूँ कि अगर आपको आपका paper जून वाला खराब गया था या आपको लगता है कि आपको और महनत करने की ज़रूदत है तो courses में आप ये enroll कर सकते हो ठीक है बाकी जो भी link है वो description box में दी गई है वहां से आप सीधे enroll कर सकते हो और बाकी discount भी आपको मिल जाएगा अगर आपने ये coupon को apply किया तो max to max discount आपको मिल जाएगा अभी अच्छे offers भी है ठीक है courses में फटाफट से apply कर दीजे ठीक है फिर इसी के साथ session end करूंगी बाकी किसी query कोई भी query हो तो आप comment section में जा करके अपने queries raise कर सकते हैं ठीक है और preparation अपनी करते रहिए ये मत सोचें कि 50 दिन है तो आराम अभी कर लो बाकी एक महीने के बाद preparation start कर देंगे ठीक है क्योंकि अभी June में आपने exam दिया था आपने कर लिया होगा अगर बीच में आपने कुछ दिन भी छोड़ दिया दो तो यहां पर जो चीजे स्टाटिक है थोड़ी सी याद करने वाली रटने वाली जो चीजें आपको भूल जाएंगे कैसे आपने कुछ years याद किये होंगे कुछ प्रपांडर के नाम याद किय सूने से पहले जरूर से कौन सांस अपरो चीज़न को रहें हैं आकि आपने वाईती के प्लेटवर्म पर कई सारे स्ट भी लेकर रहते हैं जहां पर आपको मोखिवेट करने के लिए कुछ आपके लिए घर सांप को डिफाइन करके बताया जाता है ठीक है, मिलते हैं कल फे रिसी टाइम पर, thank you so much.